वक्त के गर्दिशों का कभी गम मत कीजिए दोस्तों, क्योंकि आपके हौसले जो हैं वो मुश्किल हालातों में ही मजबूत होते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ashutosh और आपके अपने चैनल Stellar Farming पे आपका स्वागत है। और दोस्तों, आज हम पहुंच गए हैं बिहार के पटना जिला के अंतर्गत मसौढ़ी प्रखंड के अंदर भखरा चकिया पर गांव है, वहीं पे राकेश जी का फार्म है। इनके बारे में दोस्तों मैं बता दूं, राकेश जी जो हैं वो केमिस्ट्री ऑनर्स अभी कर रहे हैं, उम्र लगभग 20 वर्ष अभी है इनकी। लॉकडाउन ने बहुत कुछ हम लोगों को सिखा दिया है कि आगे जीवन हमारा कैसा होने वाला है, और इसी को मद्देनज़र, इसी चीज़ को अच्छे से समझकर राकेश जी जो है वो फार्मिंग में आए हैं। यहाँ बकरी का पालन कर रहे हैं, साथ में अपना मुर्गी फार्म भी छोटे स्तर पे किए हुए हैं और चीज़ों को समेकित रूप इन्होंने दिया है। अभी हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे, लगभग ये एक वर्ष से इस काम में जुड़े हैं और बहुत छोटे स्तर से आप देख सकते हैं, पहली बार हम कहीं कुर्सी पे बैठ के बना रहे हैं। इसका कारण है कि बहुत चीज़ों को छोटे स्तर से और बहुत कम संसाधनों में ये बनाए हैं और ये छोटा सा एरिया है लगभग बीस बाई सात का, इसी में ये चीज़ों को कर रहे हैं। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। सर, हमारे चैनल पे आपका स्वागत है।
ना, आपका भी सर स्वागत है।
राकेश जी, अपना पूरा परिचय, अपने ये इस गांव का जो आपका फार्म है यहाँ का, हमारे व्यूअर्स को बताइए।
हम्म, मेरा नाम राकेश राज हुआ, गांव भकड़ा चक, थाना मसौढ़ी, प्रखंड में भी मसौढ़ी है और जिला पटना, बिहार से।
आप तो राकेश जी अभी केमिस्ट्री ऑनर्स जैसा कि मैं जानता हूँ आप कर रहे हैं, अभी चल रहा है, आप कॉलेज वगैरह बंद हैं। राकेश जी, आप अभी केमिस्ट्री ऑनर्स कर रहे हैं और पटना के एक अच्छे कॉलेज से आप पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप पढ़ाई कर रहे थे, यहाँ बकरी पालन में कैसे आ गए, कैसे इसका ख्याल आ गया आपको?
मेन बात है सर कि लॉकडाउन के वजह से मतलब कुछ दिन के लिए हम घर आए थे, तो घर में मतलब कुछ थोड़ा सा प्रॉब्लम की वजह से मतलब सोचे कि अब कुछ ऐसा हम भी कुछ साइड से बिजनेस करते हैं पढ़ाई के साथ साथ, जो मतलब कि उधर भी हो जाए और इधर भी। तो घर पे मैंने पहले से मतलब एक बकरी था, तो सोचे कि यही इसी को क्यों ना आगे बढ़ाया जाए, क्योंकि एक जब जैसे एक है वैसा दस है। तो सोचे कि वही मतलब कि पाँच छः सात आठ मतलब कि लाए। और मतलब कि अभी के ज़माना में मतलब कहने का मतलब है कि नॉनवेज खाने वाला तो बहुत है और धीरे धीरे और होंगे भी। आज अभी तक नॉनवेज में लिया जाए तो सबसे ज़्यादा हाई रेट मटन का ही है, इसके इससे ज़्यादा किसी और का है नहीं।
बिल्कुल।
और सोचे इसीलिए पहले इसी से स्टार्ट किया जाए और क्या, तो इसीलिए मतलब कि जो बकरी जो अभी स्टार्ट किए हैं तो ज़्यादा ही अभी साल भर ही हुआ है। और क्या लॉकडाउन लगा दो साल हुआ है, साल भर अभी चल रहा है अभी, तो लॉकडाउन में स्टार्ट किए थे।
जी।
ये जो आपका एरिया है लगभग कितना का होगा?
ये सर बीस इंटू बीस बाई सात होगा सर।
बीस बाई सात में है।
हम्म।
ये जो शेड वगैरह बनवाए इसमें लगभग कितना खर्च आया?
इसमें सर पहले से ही कुछ मतलब कि था और कुछ मतलब कि लगभग मिला जुला के मतलब कि दस ग्यारह के आसपास लग गया, करकट उरकट लेते होगा।
दस से ग्यारह हज़ार।
हाँ, करकट उरकट।
अब बात करते हैं राकेश जी की इसको खिलाने की क्या व्यवस्था आपके पास है?
सर अभी तो जैसे चल रहा है मौसम मतलब बारिश का, तो कहने का मतलब है कि एक टाइम मतलब कि चला देते हैं और एक टाइम मतलब कि घर पे खाना खाता है, इससे मतलब फीडिंग कॉस्ट बच जाता है। दूसरा चीज़ है सर कि अगर मतलब एक्स्ट्रा के लिए मतलब विटामिन चाहे टॉनिक के लिए मतलब कि मिनरल मिक्सचर जो होता है वो सब दे देते हैं ऊपर से, तो वो जो कंट्रोल कर लेता है जितना मतलब उसको चाहिए पोषण उतना।
पूरा पोषण जिससे मिल जाए,
हाँ सर, इसीलिए मतलब अलग से साइड से उसको जो मिक्स मिनरल मिक्सचर होता है वो और मतलब कि जो खाना होता है जो घर का, हाँ हाँ, गेहूँ का दर्रा हो गया, मक्का मक्का का हो गया, ये सब का सब वही सब दे देते मिला कर।
दाना वगैरह जो हुआ, दर्रा वगैरह मिला के दे। हम देख रहे हैं राकेश जी जो आपकी जो भी जितने भी आपके पास गॉड्स हैं, बकरियां हैं, काफ़ी छोटी हैं, तो ऐसा क्यों? जैसे लोग कहते हैं कि हाँ हमेशा प्रेग्नेंट बकरी या जो है मैच्योर बकरियों के साथ करना चाहिए ताकि आपका जो है मुनाफा जल्दी होने लगे, तो इन छोटी बकरियों के साथ किए या तो आपकी जान आपको जानकारी नहीं थी या क्या कारण था, ये बताइए।
सब पता था कि मतलब कि बड़ी बकरी से करना चाहिए और चाहे प्रेग्नेंट बकरी से, लेकिन मेन बात है सर कि यहाँ आस पास में मतलब कि बड़ी जो नस्ल वाली बकरी जो हमको चाहिए था, जो नस्ल वाला नहीं मिलता था। आस पास के गाँव अधिकतर देखे जहाँ पे बड़े बड़ी नस्ल का नहीं मिलता था, क्योंकि सब वो सब जब बच्चा लेता है सात से आठ मंथ में मतलब कि खुद प्रेग्नेंट करवा देता है, तो इससे मतलब नस्ल छोटा का छोटे रह जाता है। तो इसीलिए सोचे कि पाठी पहले लेंगे और उसको कुछ दिन तक मतलब पालेंगे, कम से कम दस से बारह मंथ, जब कुछ बड़ा हो जाएगी, जब उससे मतलब कि जब लगेगा कि हाँ प्रेग्नेंट हो सकती है, तब उसको फिर हम क्रॉस करवाएंगे, और उसके जब होगा तो फिर मतलब कि जो अगला नस्ल जो आएगा थोड़ा सा बड़ा आएगा, नॉर्मल से तो डिफरेंट रही रहेगा।
बिल्कुल। ब्रीडर किसका इस्तेमाल करेंगे?
ब्रीडर सर बरबरी नहीं तो अगर ब्लैक बंगाल का अगर बड़ा नस्ल का मिला तो उससे भी हो सकता है।
अब आते हैं राकेश जी, जैसे आप उधर जो आपका कमरा है उसमें आप ए, कुछ मुर्गी भी डाले हुए हैं, उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
वो सर मतलब कि बॉयलर डाले हुए अभी फ़िलहाल के लिए, लेकिन मेरा मकसद तो है कि देसी मतलब पालें, लेकिन फ़िलहाल अभी जैसे कहने का मतलब है कि ये एक मंथ में निकल जाता तो कुछ मतलब जल्दी के वजह से मतलब डाल दिए हैं बॉयलर, लेकिन अगला बार जब भी डालेंगे तो देसी डालेंगे।
सोनाली वगैरह हो गया,
हाँ, सोनाली हो गया, चाहे बनराज हो गया, ये सब हो गया, चाहे एफ एफ जी जो होता है ना, ये सब।
एफ एफ जी कॉयलर हो गया जो।
हाँ,
लगभग जो अभी चूजा आप लिए क्या पड़ा बॉयलर का,
अभी सर तेईस रुपये पड़ गया हमको, जो ही पच्चीस तारीख को लिए थे जो। और
और कितने दिनों में ये तैयार हो जाएगा?
ये सर तो ऐसा बोला जाता है कि पच्चीस से तीस दिन के बीच में तैयार हो जाता है, लेकिन जैसे मेरे घर का माहौल है, जैसे हवा का मतलब उतना निष्कासन कम से कम तीस से पैंतीस दिन ले लेगा, तो इसीलिए थोड़ा सा लॉस चल रहा है और क्या।
लाए थे जब जैसे चूजों को लाए तो कुछ मोर्टेलिटी हुई या सारा का सारा बचा ही रहा?
सर लाए थे उस समय तो कुछ एक दो दिन तक कुछ नहीं हुआ, लेकिन तीन चार दिन के बाद क्या हुआ कि कुछ चूहा मतलब घुस गया एक दो को, मतलब कि ऐसे एक ही घुसा था, लेकिन तीन चारों के मतलब कि अथी कर दिया, मतलब कि मार दिया। उसके बाद एक दो को मतलब कि बीमारी से होगा, लंगड़ापन की वजह से थोड़ा सा डेट कर गया। तो टोटल मिला के दस से पंद्रह को कम से कम डेट हो गया। और हाँ मर गया।
मर गया।
बाकी अभी सब जैसे है अभी ठीक ठाक है, अच्छा है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है।
आगे की क्या योजना है?
आगे की योजना है सर यही कि अभी मतलब फ़िलहाल ही तो बॉयलर ख़त्म करके फिर देसी पालना है। देसी के साथ साथ मतलब सोच रहे हैं बटेर लाने के लिए कि बटेर क्योंकि छोटा जगह में अच्छा आ जाता है और मतलब कि अच्छा मतलब जल्दी में मुनाफा भी दे देता है। हाँ, तो सर मेन बात रहा बकरी का, तो सर मेन मकसद तो बकरी का है, लेकिन ये जो है जो मतलब कि टेम्पोररी के लिए, जैसे देसी पालन ये सब है ना मुर्गी वाला, ये सब नॉर्मल कुछ दिन के लिए, क्या है कि ये सब जो बैकअप जो पूरा कर दे चल जाएगा। और जो मेन तो मेरा मकसद है बकरी वाला, तो जो उधर से जो इनकम है उसमें कुछ बकरियों में लगा देना है, कुछ मेरा भी इनकम हो गया, मतलब कि खर्चा हो गया, तो कहने का मतलब दोनों सब पूर्ति हो जा रहा है उससे, इसलिए वो उधर कर रहे हैं। बाकी इधर जो बकरी ला इसमें तो आगे धीरे धीरे बढ़ाना ही है। अभी थोड़ा बरसात का मौसम जाता है, बरसात के बाद कुछ बकरी लाएंगे, अच्छा से मतलब लाएंगे और कुछ बड़ा नस्ल लाएंगे, लेकिन लाएंगे ब्लैक बंगाली देसी लाएंगे।
कहने का मतलब कि जो इसका जो खर्च हो तो इसमें आपको अपने तरफ से नहीं देना पड़े, उधर जो आपको मुर्गी से या बटेर से होगा तो उस इसकी पूर्ति जो है वहाँ से होगा और कुछ पैसे आपको भी बच जाएंगे।
हाँ हाँ सर, यही मतलब कि जो उधर जो आएगा इसमें लगा देंगे, घर से हमको कुछ नहीं लगाना पड़ेगा।
यही। बिल्कुल। आखिरी सवाल, बहुत सारे लोग आपको देख रहे हैं, बहुत सारे लोग जो हैं आपके उम्र के भी हैं, जो हमारे सब्सक्राइबर हैं, कुछ लोग विदेशों से भी आपको देख रहे हैं, तो उन लोगों को बकरी पालन के संबंध में या समेकित रूप से जो आप कर रहे हैं, इंटीग्रेटेड रूप से जो फार्मिंग कर रहे हैं, इसके बारे में क्या उन लोगों को संदेश देना चाहेंगे?
हम तो सर मतलब कि लोग या दोस्तों को यही बोलना चाहेंगे कि जैसे लॉकडाउन में क्या होता है कि जितना चीज़ था सब काम ठप पड़ गया था, और कहने का मतलब है कि जो बिजनेस जो है कुछ भी रहे कुछ ना कुछ ज़रूर लॉस होता है, लेकिन इसमें तो हमको नहीं लगा है कि जैसे का पहले भी छः सौ सात सौ का मतलब मीट चलता था, अभी भी सात सौ आठ सौ का चल रहा है, तो इसमें तो कहीं हमको नहीं लगा कि कहीं कम कहीं ज़्यादा, और नहीं इसका कभी मतलब कि डिमांड कभी कम हुआ। और धीरे धीरे नॉनवेज का लोग का तो मतलब ज़्यादा से ज़्यादा डिमांड हो ही रहा है अभी, तो इसीलिए मतलब कितना भी कुछ भी आ जाए, कितना महामारी, लेकिन इसका मतलब बिजनेस का है कि तो घर का है, जब चाहिए तब करते रहिए, घर को कौन को लॉकडाउन करवाने आएगा, इसीलिए मतलब बेटर रहेगा, मतलब कि जैसे बिजनेस एक तरह से एक उज्जवल की तरह है, मतलब कि उज्जवल भविष्य इसके नज़र आते देखिएगा तो।
बहुत बहुत धन्यवाद राकेश जी समय देने के लिए।
ठीक है सर, thank you sir.
दोस्तों ये थे राकेश जी जो चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से समेकित फार्मिंग को समेकित रूप से आपको जानकारी दिए। काफ़ी कम उम्र के युवा हैं, अभी ग्रेजुएशन कर रहे हैं, केमिस्ट्री ऑनर्स, और पढ़ाई के साथ साथ इन्होंने कोरोना में बहुत कुछ सीखा, सब लोगों ने समझा है, सीखा है, और ये फार्मिंग को अपनाए, बकरी पालन को अपनाए।
देखें कि बकरी पालन जो है एक बेहतर विकल्प इनके लिए हो सकता है और इस चीज़ को कर रहे हैं। साथ में समेकित रूप से देसी मुर्गी, समेकित रूप से मुर्गी पालन का भी काम ये कर रहे हैं। दोस्तों आशा है ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। फिर भी कोई हमारे से प्रश्न पूछने से रह गया हो या आपके अंदर कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका जवाब शीघ्रातिशीघ्र देने की कोशिश करूंगा। राकेश जी भी उसका जवाब शीघ्रातिशीघ्र देंगे। दोस्तों हमारे हमारी हमेशा कोशिश रहती है कि छोटे स्तर पे जो काम कर रहे हैं वैसे लोगों को हम हमेशा खोज के लाते हैं ताकि सूक्ष्म सूक्ष्म चीज़ों को बृहत तौर पे आपके सामने पेश करके बताएं, अच्छे से चीज़ों को एक्सप्लोर करके बताएं ताकि जानकारी बहुत सुलभता से आप सब तक पहुंच पाए। यही मेरी हमेशा कोशिश रहती है दोस्तों। दोस्तों आशा है ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.